हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, इसमें आप सभी को उन्हीं प्रश्नों को हल कराएंगे जो आपके प्रीवियस ईयर जो बोर्ड के द्वारा एग्ज़ाम कराया गया है, उसमें यह सभी क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुके हैं। जैसे 2022 में, 2020 में, 2019, 2018, 2017, 2016 में ये प्रश्न जो है कई बार आपके एग्ज़ाम में आ चुके हैं। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको जो क्वेश्चन कराएंगे आपको बता देते हैं कि इसमें भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कराएंगे। जो आपके दो दो हज़ार तेईस के जो बोर्ड के एग्ज़ाम हैं उसमें ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। तो फ्रेंड्स चलिए प्रश्नों को हल करते हैं और देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने पहला प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मापन है, जिसका ऑप्शन है पहला वेबर प्रति मीटर, वेबर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या वेबर गुणे मीटर। फ्रेंड्स देखिए, जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा होगा आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मापन जो होता है, देखिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, देखिए बी इक्वल टू क्या होता है आपका फाइव अपान ए होता है। देखिए फाइव की जगह क्या लिख सकते हैं, ये होता है वेबर, यानी ये फाइव फ्लक्स होता है, फ्लक्स का मात्रा वेबर, और ये होता है क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल का मात्रा मीटर स्क्वायर होता है। यानी चुंबकीय क्षेत्र का मात्रा क्या आया फ्रेंड्स, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। ठीक है, तो फ्रेंड्स जिसका आंसर आपको पहले से आ रहा होगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ठीक है, इसमें आप सभी को एकदम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी कराएंगे। देखिए आपका अगला सवाल है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का प्रतिपादन किया, यानी कि ये वैज्ञानिक का नाम है और पूछ रहा है कि जो वैद्युत चुंबकीय प्रेरण है किस नि, इस नियम का जो प्रतिपादन किसने किया था, जिसका ऑप्शन है हेनरी ने किया था, फैराडे ने किया, ओस्टेड ने किया या गॉस ने किया। तो फिर देखिए आप हमेशा याद रखिएगा जो वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के जो नियम बना बनाया था और बताया था वैज्ञानिक, वो किसने बताया था, फैराडे ने। तो इसका सही जवाब होगा फैराडे। तो वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था, फैराडे नामक वैज्ञानिक ने किया था। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि ओम के नियम के अनुसार विभवांतर व धारा के बीच ग्राफ होता है। देखिए फ्रेंड्स आप ओम का नियम पढ़े होंगे, ओम का नियम, ठीक है। ओम का नियम क्या है कि देखिए ये जैसे ग्राफ होता है, यहाँ पे मान लीजिए आपका क्या है भी है, यहाँ पे आई है, तो इसके बीच में जो ग्राफ बनता है कैसे बनता है, सीधा एकदम रेखा बनता है। तो इसका ग्राफ क्या हुआ आपका, रेखीय हुआ। कैसा ग्राफ बनेगा, रेखीय होगा। ठीक है, तो ओम के नियम के अनुसार जो ग्राफ बनता है कैसा बनता है, रेखीय बनता है। तो इसमें देखिए कौन सा ऑप्शन सही है आपका, सरल रेखीय, तो ऑप्शन ए सही है। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। आप पेपर देखे होंगे तो इसमें हीटर का, जैसे बल्ब का, ये पूछता रहता है। यहाँ पे पूछा है प्रश्न में कि हीटर का जो तार होता है बना होता है, किसका बना होगा? तांबे का, पीतल का, नाइक्रोम का या लोहे का। तो फ्रेंड्स जो हीटर होता है उसका जो तार बनाया जाता है वो नाइक्रोम का बना होता है, तो इसका सही जवाब होगा नाइक्रोम। फ्रेंड्स इसके साथ में आप याद रख सकते हैं कि जो बल्ब का जो वायर बनता है, जो बल्ब में वायर होता है वो किसका, कैसा, किसका बना होता है, तो वो टंगस्टन का यूज होता है, ठीक है। तो आप टंगस्टन भी आप साथ में याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। ये क्या प्रश्न है कि किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई की तीन गुनी करने पर उसका प्रतिरोध हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर करा किसी तार की लंबाई को उसकी प्रारंभिक लंबाई की कितने गुना करा है, तीन गुना करा है, तो उसका जो नया प्रतिरोध बनेगा क्या होगा? इसका ऑप्शन है नौ गुना, तीन गुना, एक बटा के नौ गुना या एक बटा के तीन गुना। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जब नया प्रतिरोध पूछते आर डैश बराबर क्या होता है, फार्मूला पढ़ेंगे एन स्क्वायर अपन आर. ये जो होता है कि कई गुना यानी कि गुना होता है, तो तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना कहेगा वो। यहाँ सवाल पर कर रहा है कितना गुना हो रहा है, तीन गुना हो रहा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि एन की जगह पर रखेंगे और तीन का स्क्वायर कर लेंगे, आर रखेंगे। देखिए तीन का स्क्वायर कितना होगा, तितली के नौ, आर हो जाएगा आर डैश। तो देखिए ये कितना गुना हो रहा है, प्रारंभिक ये प्रतिरोध है, प्रारंभिक प्रतिरोध का कितना गुना हो रहा है फ्रेंड्स, नौ गुना। तो प्रारंभिक प्रतिरोध का कितना गुना हो जाएगा फ्रेंड्स, नौ गुना। तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि वैद्युत शक्ति का सूत्र है। तो फ्रेंड्स ये ऑप्शन आपके सामने है कि वैद्युत शक्ति का सूत्र क्या है। तो फ्रेंड्स डायरेक्ट आप वैद्युत शक्ति का फार्मूला याद रखिएगा, जिससे ऑप्शन में आप कंफ्यूजन नहीं होगा। इसलिए कि जब ऑप्शन आप देखेंगे तो P equal to V upon I दिया है, P equal to I upon V दे दिया है, P equal to V I दिया है या P equal to V square upon I दिया है। तो सीधे फ्रेंड्स वैद्युत शक्ति का फार्मूला होता है P equal to V I, इसको डायरेक्ट आप याद रखिएगा, ठीक है। पी इक्वल टू क्या होता है, वी आई होता है। इसके अलावा फार्मूला और याद रख सकते हैं, पी इक्वल टू क्या होता है, वी स्क्वायर अपन आई होता है, या पी इक्वल टू क्या होता है आपका, आई स्क्वायर आर होता है। तो ये सभी वैद्युत शक्ति का क्या है, फार्मूला है। तो तीनों फार्मूला को याद रखिएगा। तो इसमें ऑप्शन में कौन सा सही है, P equal to V I, यहाँ पे इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि प्रकाश का वह गुण जिसके कारण आसमान नीला दिखाई देता है। तो इसमें बताना है कि किस गुण के कारण जो आसमान हमें होता है नीला दिखाई देता है, जिसका ऑप्शन है परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण या वर्ण विक्षेपण के कारण। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो आसमान होता है हमें नीला दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण, तो इसका सही जवाब होगा सी। यानी आसमान किसके कारण नीला दिखाई देता है, तो प्रकीर्णन के कारण हमें आसमान नीला दिखाई देता है। इसका सही जवाब हो जाएगा आपका सी होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति होती है। यहाँ पे ऑप्शन आप पढ़ सकते हैं, आप सीधे याद रखिएगा कि उत्तल दर्पण के द्वारा एक ही प्रतिबिंब बनता है, वो हमेशा देखिए कौन सा बनता है, देखिए उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब बनता है हमेशा आपका बनता है आभासी बनता है, आभासी एवं सीधा बनता है, ठीक है, आभासी बनता है और क्या बनता है फ्रेंड्स, सीधा हमेशा प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण के द्वारा। इसके साथ में आप फ्रेंड्स देखिए, इसके साथ में आप याद रख सकते हैं कि जो उत्तल दर्पण होता है इसका प्रयोग जो होता है, जो कार हुआ या कोई जो ड्राइवर होता है, ड्राइवर के बगल में जो शीशा लगा होता है वो इसमें कौन सा यूज करते हैं दर्पण, उत्तल दर्पण याद लगाते हैं, ठीक है, इसको साथ में आप याद रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं कौन सा, देखिए वास्तविक सीधा, आभासी सीधा या आभासी उल्टा या वास्तविक उल्टा। तो उत्तल दर्पण के द्वारा हमेशा प्रतिबिंब कैसा बनता है फ्रेंड्स, सीधा और आभासी बनता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने अगला सवाल है कि वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है, तीन बटा के दो अपवर्तनांक वाले कांच में प्रकाश की चाल होगी। देखिए फ्रेंड्स, जब अपवर्तनांक आपको पढ़ाए होंगे तो अपवर्तनांक के समय आपका देखिए अपवर्तनांक बराबर फार्मूला लिखा थे, अपवर्तनांक, अपवर्तनांक को एन से दिखाते हैं, एन बराबर होता है सी अपान भी। जो सी का होता है कि वायु में प्रकाश की चाल है या किसी माध्यम में प्रकाश की चाल है। देखिए यहाँ पे आपका अपवर्तनांक कितना दिया है, तीन बटा के दो, तो अपवर्तनांक की जगह पर रख लीजिए तीन बटा के दो। और देखिए आप वायु में प्रकाश की चाल कितना है, तीन गुणे दस पे आठ। जो सी होता है वायु में प्रकाश की चाल होता है, देखिए तीन गुणे दस पे आठ हो जाता है अपान। और ये जो होता है भी किसी माध्यम में प्रकाश की चाल है, तो यहाँ कांच में प्रकाश की चाल है तो यहाँ पे भी रख लीजिए, यानी भी का मान ज्ञात करना। अब देखिए भी का मान कैसे ज्ञात कर रहे हैं, भी का तिर्यक गुणा कर लीजिए। यहाँ पे जब तिर्यक गुणा करेंगे तो तीन बटा दो गुणे भी हो जाएगा और यहाँ पे तीन गुणे दस पे आठ हो जाएगा। यहाँ भी का मान ज्ञात करना है तीन गुणे दस पे आठ, इसको पक्षांतर करेंगे तो दो बटा कितना हो जाएगा तीन, तीन से तीन आपका कट जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे दस पे आठ, और जो वेग या चाल का मात्रक जो होता है मीटर प्रति सेकेंड होता है इसका मात्रक, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन मिला लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है। दो गुणे दस पे देखिए पहला ऑप्शन मिल जा रहा है आपका दो गुणे, यहाँ पे देख सकते हैं कितना है, दो गुणे दस पे आठ आया है, यहाँ पे दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि एक उत्तल लेंस की क्षमता टू डी है तो इसकी फोकस दूरी, देखिए यहाँ डी का मतलब होता है डायोप्टर, और लेंस की क्षमता का फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे बताते हैं कि लेंस की क्षमता का जो क्षमता का फार्मूला होता है, क्षमता, क्षमता को पी से दिखाते हैं, और इसका जो फार्मूला होता है वन अपान फोकस दूरी, और जो एफ होता है ये मीटर में होता है, किसमें होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए।
अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपका जो आंसर दिया है सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, तो आपको सेंटीमीटर में निकालना है। तो यहाँ पे सेंटीमीटर के लिए फार्मूला क्या हो जाता है, पी इक्वल टू सौ बटा के एफ हो जाता है। तब ये सेंटीमीटर में आंसर आता है। तो एफ का मान ज्ञात करना, तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, सौ बटा के पी हो जाएगा। और पी का मान दिया कितना है, तो टू डी दिया है। तो यहाँ पे कितना रखेंगे, यहाँ पर एक सौ सौ अपन पी का मान दो दिया तो दो भाग दे दीजिए, कितना आ जाएगा, पचास सेंटीमीटर आ जाएगा। अब इसमें पचास सेंटीमीटर ऑप्शन में खोज लीजिएगा, फोकस दूरी पचास सेंटीमीटर कहाँ पे आया है, तो इस प्रकार से लगाइएगा। देखिए जब ऑप्शन में देखेंगे तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा पचास सेंटीमीटर। तो एक उत्तल लेंस की जो क्षमता है ये टू डी है, तो इसकी जो फोकस दूरी होती है कितना हो जाएगा, पचास सेंटीमीटर होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ आपकी भौतिक विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अब देखेंगे रसायन विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। देखिए आपका यहाँ पे ग्यारहवें नंबर का जो प्रश्न है कि निम्न में से क्षारीय धातु है, इसमें बस बताना है आपको क्षारीय धातु कौन सा है, ठीक है। क्षारीय धातु देखिए जब आप आवर्त सारणी पढ़ते होंगे तो उसमें पहला वर्ग आता है और सेकेंड वाला वर्ग आता है। पहले वर्ग और सेकेंड वर्ग के जितने भी तत्व होते हैं सभी क्षारीय धातु होते हैं। तो आप इसमें देखिए आपका दिया है ऑप्शन में सोडियम यानी एन ए दिया है, बी ई दिया है, ए एल दिया है, जेड एन दिया है। तो इसमें से देखेंगे जो पहले आवर्त में आता, पहले वर्ग में आता है तो कौन सा आता है, सोडियम आता है। तो सोडियम क्या हो जाता है, एक आपका क्षारीय धातु होता है। इसके अलावा मैग्नीशियम याद कर सकते हैं, ठीक है, पोटेशियम याद कर सकते हैं, ये सब क्षारीय धातु होता है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन में सोडियम दिया है, एन, एन ए दिया है, इसका सही जवाब क्या होगा आपका, एन ए होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। आपका अगला सवाल है बारह नंबर की, ये बारह नंबर है, ठीक है, कि आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण का आधार है, यानी आधुनिक जो आवर्त बनाया गया था आपका आवर्ती वर्गीकरण, इसका आधार क्या है। तो इसका आधार तो आप याद रखिएगा हमेशा क्या होता है, परमाणु संख्या के आधार पर आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण का आधार दिया गया था, ठीक है। आधुनिक जो आवर्त सारणी बनाया गया था किसके आधार पर, परमाणु संख्या के आधार पर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब तो होगा परमाणु संख्या। फ्रेंड्स इसके साथ में एक प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट बताते हैं कि आपको याद, आप याद रखिएगा, देखिए यहाँ पे लिख के बताते हैं आपको कि जो क्या था कि परमाणु द्रव्यमान जो होता है किस को किसने दिया था, तो परमाणु द्रव्यमान के बारे में आप क्या याद रख सकते हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि परमाणु द्रव्यमान के आधार पर कौन सा आवर्त सारणी बनाया गया था, ठीक है। इसका आप जवाब कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल तेरहवां नंबर का है, एल्काइन का सूत्र है। देखिए फ्रेंड्स एल्काइन का सूत्र क्या होता है, देखिए एल्काइन का पहले फार्मूला याद रखिए क्या होता है, उसके आधार पर ही बता सकते हैं। एल्काइन, देखिए जब एल्काइन का फार्मूला देखेंगे तो C N H two N minus two होता है, एल्काइन का यह फार्मूला होता है। अब यहाँ कार्बन की संख्या देखिए तीन तीन दो दिया है तो यहाँ पे तीन रख के देख लीजिए। देखिए यहाँ पे सी एन के जगह पे तीन रखेंगे, एच दो गुणे तीन रखेंगे और माइनस दो कर लीजिए, यहाँ पे सी थ्री एच, तीन दुना के छः, छः में दो के चार, यानी कि जहाँ पे ये वाला ऑप्शन नजर आएगा वही सही होगा। तो जब इसमें ऑप्शन में देखेंगे तो देखिए आपको कितना है, सी थ्री एच फोर आया है, तो सी थ्री एच फोर देखेंगे तो पहले वाला ऑप्शन सही हो जाता है। एल्काइन का सूत्र क्या हो जाएगा, सी थ्री एच फोर होगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स जितने भी सवाल लिए गए आपकी बोर्ड के एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स इन सभी प्रश्नों का भी यदि आप देखते हैं तो आप 20 का 20 नंबर जो ऑब्जेक्टिव आपका आने वाला बहुविकल्पी जो आने वाला है 20 नंबर का, तो हम 20 का 20 नंबर देखिएगा फ्रेंड, आप 100 परसेंटेज पाएंगे, ठीक है। इस पूरे वीडियो का आप अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है सवाल चौदह नंबर का कि मिश्र धातु सोल्डर में होता है, यानी सीधे याद रखिएगा जो सोल्डर होता है उसमें कौन कौन सा धातु मिला होता है। तो सोल्डर में जो होता है देखिए टीन होता है, एक पहले टीन होता है, इसके अलावा लेड होता है। क्या होता है, टीन और लेड से मिलकर क्या बनता है आपका सोल्डर बनता है। तो यहाँ पे देखिए लेड को तो हम पीबी से दिखाते हैं और टीन को एस एन से दिखाते हैं। तो जो पीबी और एस एन होता है वही ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो इसका सही जवाब होगा ए, यानी सोल्डर किसका बना होता है, लेड और टीन से मिलकर बना होता है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क है, यानी कि आपको बताना है कि एल्युमिनियम जो होता है जिसे हम एल से दिखाते हैं, इसका प्रमुख अयस्क क्या है। तो देखिए कोरंडम होगा, रूबी होगा, काओलिन होगा या बॉक्साइड। तो एल्युमिनियम का जो प्रमुख अयस्क होता है फ्रेंड्स वो बॉक्साइड होता है। तो इसका सही जवाब होगा बॉक्साइड। आपका अगला सवाल है कि धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होगा। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे N A two C O three dot ten H two O, ठीक है, धावन सोडा का सूत्र पूछ रहा है। N A H C O three होगा या एन ए सी एल होगा या N H four C L होगा। तो धावन सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three dot ten H two होता है, इसका सही जवाब होगा ए, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने आता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न कि हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान H plus का मान के दस माइनस फाइव मोल प्रति लीटर, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या लिखा है, मोल प्रति लीटर है, तो पीएच मान ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन आयन दिया है ना, तो इसका पीएच मान निकलना है। तो देखिए पीएच मान जब हाइड्रोजन आयन देता है तो माइनस लाग यहाँ पे बना दीजिए H plus बना लीजिए, ठीक है, ये होता है फार्मूला। यहाँ पे पीएच मान ज्ञात करना है, माइनस लाग H plus का मान कितना दिया है दस पे माइनस फाइव, तो यहाँ पे लिखेंगे दस पे माइनस फाइव। अब देखिए जब घात यहाँ पे होता है तो फ्रेंड्स इसको यहाँ पे लाते हैं चिन्ह के साथ, तो यहाँ, यहाँ पे माइनस इधर आएगा, तो देखिए माइनस माइनस इधर आएगा तो ये माइनस पहले से है, ये माइनस पाँच यहाँ पे आ जाएगा तो लाख कितना हो जाएगा दस हो जाएगा।
और देखिए माइनस माइनस क्या हो जाए प्लस, और लाख दस का मान होता है एक, तो ये गुणे एक कर लीजिए तो कितना आ जाएगा आपका पाँच आएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन सही आ रहा है पाँच। अब देखिए इसको ट्रिक से कैसे आप लगाएंगे, तो इसका सही जवाब आपका होगा पाँच। अब इस सवाल को ट्रिक से कैसे लगाएंगे फ्रेंड्स, देखिए अब जब हाइड्रोजन आयन का मान यहाँ पे जो घात देगा, ठीक है, और इसमें पीएच का मान पूछ रहा है, तो यहाँ पे जो घात दस पे रहेगा ना, उसको क्या किया चिन्ह के अपोजिट, जैसे माइनस पाँच दिया है तो इसका आंसर डायरेक्ट आप पाँच लगा सकते थे, प्लस पाँच। यदि यहाँ पे प्लस पाँच देता, जैसे यहाँ पे सवाल इस तरह दे, दे देता कि पाँच देता तो इसका आंसर हो जाता माइनस पाँच, ठीक है। पीएच मान कितना होता माइनस पाँच। तो आपको इतना लगाने की ज़रूरत नहीं था, हम समझाने के लिए इतना आपको बताए हैं, लेकिन आप डायरेक्ट आप तुरंत बता सकते थे, ठीक है। तो हाइड्रोजन आयन सांद्रण का मान H plus है दस पे माइनस फाइव मोल प्रति लीटर है, तो आपको पीएच मान बताना था तो कितना है पीएच मान पाँच आ गया। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो अट्ठारह नंबर का है, क्या है फ्रेंड्स कि पीतल है, तो पीतल क्या है, विषमांगी मिश्रण, यौगिक, उपधातु या मिश्र धातु। तो पीतल जो होता है एक मिश्र धातु होता है, इसका सही जवाब होगा मिश्र धातु। आपका अगला सवाल है कि धातु जो सामान्य ताप पर द्रव है, वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, आपके एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है, ठीक है। क्या है धातु जो सामान्य ताप पर द्रव में कौन द्रव में पाया जाता है, तो पारा पाया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा पारा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र है, देखिए ऑप्शन है सी ए ओ है, सी ए सी ओ थ्री है, या सी ए एस ओ फोर है, या सी ए ओ एस ट्वाइस है। देखिए संगमरमर का जो रासायनिक सूत्र होता है friends C A C O calcium carbonate होता है, ठीक है। क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है। तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या हुआ फ्रेंड्स, कैल्शियम कार्बोनेट, इसको याद रखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम जीव विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे जीव विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे हम देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स जीव विज्ञान के आप यहाँ पे रसायन विज्ञान हुआ, भौतिक विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख चुके हैं। अब यहाँ देखते हैं जीव विज्ञान। तो आपका पहला प्रश्न है कि मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या होती है, यहाँ पे ऑप्शन है एक जोड़ी, दो जोड़ी, तीन जोड़ी या चार जोड़ी। तो इसका सही जवाब होगा एक जोड़ी। मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितना होता है फ्रेंड्स, एक जोड़ी होता है। अगला सवाल आपके सामने है कि पादप में जाइलम उत्तरदायी है, ठीक है। आपको क्या बताना है फ्रेंड्स, जिसका ऑप्शन है जल का वहन, भोजन का वहन, अमीनो अम्ल का वहन या ऑक्सीजन का वहन। देखिए फ्रेंड्स जाइलम आप याद रखिए, देखिए जाइलम ल यानी जाइलम से जल याद रखिएगा, यानी कि पादप में जो जाइलम किसके लिए उत्तरदायित्व होता है, जल व का वहन के लिए। तो इसका सही जवाब होगा एक ये होगा। देखिए यहाँ जाइलम से जल याद रख सकते हैं, यानी कि जो जाइलम होता है जल का वहन करता है, तो इससे आप लगा सकते हैं। एक होता है फ्लोएम, ये क्या होता है फ्लोएम, फ्लोएम होता है। जाइलम एक फ्लोएम होता है। फ्लोएम जो होता है जाइलम से जल से याद रख सकते हैं कि जल का वहन करता है, फ्लोएम से याद रख सकते हैं कि भोजन का वहन करता है, ठीक है। यदि फ्लोएम के बारे में पूछेगा तो ये भोजन का वहन करता है और जाइलम से पूछेगा तो जल का वहन कर सकता है, ठीक है। फ्लोएम वाला जो 2022 में ये आ चुका है प्रश्न में ना, फ्लोएम वाला 2022 में आ चुका है, ठीक। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है। इसमें से आपको बताना है कि जो यहाँ पे इंसुलिन ऑप्शन दिया, थायरॉक्सिन है, एस्ट्रोजन है या साइटोकाइनिन है, इसमें से आपका पादप हार्मोन कौन सा है। तो फ्रेंड्स जो पादप हार्मोन है साइटोकाइनिन है, तो इसका सही जवाब होगा साइटोकाइनिन। आपका अगला सवाल है कि मादा लिंग हार्मोन को कहते हैं। जो मादा लिंग हार्मोन है फ्रेंड्स, इसमें से उसे क्या कहते हैं? इंसुलिन कहते हैं, एंड्रोजेन कहते हैं, एस्ट्रोजेन कहते हैं या कोई नहीं। तो इसमें से आप ऑप्शन देखेंगे जो मादा हार्मोन है उसे हम एस्ट्रोजेन कहते हैं, तो इसका सही जवाब होगा एस्ट्रोजेन। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि पराग कोश में होता है, बाह्यदल होगा उसमें या अंडाशय होगा या अंडप होगा या परागकण होगा। जो फ्रेश पराग कोश होता है उसमें जो होता है परागकण होता है, तो इसका सही जवाब होगा परागकण। तो पराग कोश में क्या होता है फ्रेंड्स? पराग कोण, परागकण होता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। छब्बीसवां नंबर का आपका है कि निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है, जिसका ऑप्शन है पुंकेसर, वर्तिका, अंडाशय, बीजांड। तो फ्रेंड्स इसमें से आपका सही जवाब होगा अंडाशय। जो अंडाशय होता है निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग यानी अंडाशय जो होता है फल में बदल जाता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे आपका अगला सवाल है कि पुरुष में लिंग गुणसूत्र होता है, यानी लिंग गुणसूत्र पुरुषों में कौन सा होता है? Option X Y, X X, Y या यक्स। देखिए फ्रेंड्स जब पुरुष में लिंग गुणसूत्र पूछता है तो पुरुषों में जो लिंग गुणसूत्र होता है यक्स और वाई होता है। लेकिन फ्रेंड्स आपसे पुरुष की जगह पे स्त्री पूछ सकता है। यदि स्त्री पूछता है तो स्त्री में जो गुणसूत्र होता है सिर्फ यक्स यक्स होता है, तो इसको आप याद रखिएगा ये स्त्री में होता है और ये क्या होता है पुरुष में यक्स वाई होता है, ठीक है। दोनों को साथ में आप याद कर सकते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं कि निम्नलिखित में से अनुवांशिक पदार्थ, इसमें से बताना है कि आपका अनुवांशिक पदार्थ कौन सा है। आरएनए है, डीएनए, राइबोसोम है या माइटोकॉन्ड्रिया है। देखिए फ्रेंड्स आनुवांशिक पदार्थ यदि आपसे पूछता है तो डीएनए को क्या बोलते हैं हम? आनुवांशिक पदार्थ बोलते हैं। इसको याद रखिएगा, ये मत कर दीजिएगा आरएनए डीएनए, सिर्फ डीएनए होता है। आनुवांशिक पदार्थ क्या है आपका?
डी एन है, डी एन ए है, ठीक है। आपका अगला सवाल है उनतीस नंबर का कि केंद्रक बना होता है, यानी केंद्रक किसका बना होता है, जिसका ऑप्शन है प्रोटीन से बना होता है, डीएनए से बना होता है, या आरएनए से बना होता है, या न्यूक्लियोप्रोटीन से बना होता है। जो केंद्रक होता है फ्रेंड्स न्यूक्लियोप्रोटीन से बना होता है, तो इसका सही जवाब होगा डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन है मेंडल ने किया था, जोहेंसन ने किया था, या बीजमान ने किया था, एवरी ने किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखिएगा जो जीन शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया था वो जोहेंसन ने किया था, तो इसका सही जवाब होगा जोहेंसन। जीन शब्द का प्रयोग किसने किया था? जोहेंसन ने किया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको कराए हैं जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर में ये कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आप ये जो सीरीज हम चला रहे हैं ऑब्जेक्टिव के, यदि आप इस सीरीज को देख लेते हैं तो आप जो बीस नंबर का यदि बहुविकल्पीय प्रश्न पूछता है तो उसमें आप बीस में बीस पाएंगे, ठीक है। और जो फ्रेंड्स आपको लॉन्ग क्वेश्चन इस तरफ करा रहे हैं कुछ क्वेश्चन, तो उसको भी आप देख सकते हैं, जिससे आप अपने पेपर में सत्तर में कम से कम सत्तर प्राप्त कर सकें, ठीक है। सत्तर में सत्तर या सत्तर में पैंसठ भी प्राप्त कर लेंगे तो समझ लो बहुत आपका अच्छा नंबर मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।